जनपद बिजनोर अंतरगर धामपुर निवासी पूर्व राज्य मंतरी ठाकुर मूल चन्द चोहान को पुलिस ने धामपुर में ही नजर बंद किया स्योहरा से संजे सर्मा की रिपोर्ड बताते चले मुख्य मंतरी अखलीस यादव के आवाहन पर 14 दिसंबर को जिला मुख्याले पर किसानों के समर्थन में समाजवादी पार्टी के कारे करताओं को पहुँचना था लेकिन धामपुर पुलिस ने आज सुबह से ही ठाकुर मुल्चन चोहन को नजर बंद कर दिया उनके साथ सेक्डो समाजवादी पार्टी के कारे करता कारे अले पर पहुँचे मौके पर HDM धिरेंदर कुमार सिंग, सियो अजय कुमार अगरवाल, क्राइम इंस्पेक्टर राजिस तिवारी समेथ तमाम पुलिस अधिकारी मौजूद रहे पार्टी कारियाले पर समाजवादी पार्टी के कारे करता जावेद, सईद, मुधिद गुप्ता, लाल बहादुर सिंग, हाजी कला मंसारी, धरमबीर जोसी, अरसाद अली, सुरिंदर सिंग, संजीव कुमार, सलाउत दीन, राजिंदर चौधरी, राजिस सिंग, सलीम तु संजीव सर्मा की रिपोर्ट उनके घरों पर कैद कर दिया गया, और घरों से नहीं निकलने दिया, हमारे कुछ साथी, घरों से निकल कर, दाएंवाएं होकर, वो विजद नौर पहुच गये हैं, और ये लोगतंत्र की हत्या है, लोगतंत्र में अपनी बात कहने का सभी को अधिकार है, ये दवनकारी सर सरकार, ये गुंडागर्दी की सरकार, मैं समझता हूँ, 2022 में निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश के अंदर समाजवादी पालिटी की सरकार बनेगी, और जो पांस सालों में, हमारी सरकार में जितने भी विपक्षी दलों के अंदोलन हुए हैं, हमने ना किसी को रोका है, लोगतंत्र में अपनी बात कहने का सभी को अधिकार है, लेकिन ये हर चीज़ को रोक कर, जवर्दस्ति लाठी डंडे चलवा कर, हमारे समाजवादी पालिटी के कारे करताओं का मनुबल डाउन करना चाहते हैं, समाजवादी पालिटी का एक कारे करता हमेशा संगर्ष किया है और संगर्ष करते रहेंगे,